Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको रीजनिंग की पजल्स पढ़ा रही हूँ इस time. अभी हम लोग लीनियर अरेंजमेंट कर रहे हैं और आज हम लीनियर अरेंजमेंट में दूसरा टाइप करने वाले हैं। कल मैं पिछली वीडियो में मैंने आपको सिंगल रो के बारे में बताया था जिसमें एक ही डायरेक्शन में सब लोग बैठे होंगे एक रो में। आज हम थोड़ा उससे अप लेवल करेंगे जिसमें एक ही रो में जो पर्सनस होंगे वो या तो साउथ में बैठे होंगे या तो नॉर्थ में बैठे होंगे। हमें अकॉर्डिंगली सॉल्व करना होगा, राइट। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। देखिए, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को भी आप प्लीज़ जाके ज्वाइन कर लीजिए ताकि हम जो भी अपडेट्स दें आपको वो पता चलते रहें। और अगर आप भी हमसे कोई क्वेरी पूछना चाहते हैं तो आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जाकर पूछ सकते हैं। अगर इस लेक्चर में आपको कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगी। मैं अभी तक आपको साइलॉगिज्म और इनपुट आउटपुट करवा चुकी हूँ, अब मैं आपको पजल्स में लीनियर अरेंजमेंट करवा रही हूँ। तो ये देखिए, हम लोग अपनी क्लासेस जो हैं वो मैथ्स और रीजनिंग की हर रोज़ दो बजे और छः बजे होती है हमारी क्लासेस। हर रोज़ एक नई वीडियो आपके लिए अपलोड हो जाती है दो बजे और छः बजे, और डीआई की वीडियो ऑल्टरनेट डेज़ पर सुबह आठ बजे आपको पढ़ाई जाती है। तो इन टाइमिंग को नोट कर लीजिए। आज से आपको इंग्लिश का भी टाइमिंग पता चल जाए चल जाएगा। ओके, सो जितने भी बच्चों की क्वेरीज थी कि इंग्लिश की क्लासेस कब होंगी, तो don't worry, English की क्लासेस भी शुरू होने वाली हैं। ये देखिए, आप, आप हम सब जो टीचर्स हैं उनकी प्लेलिस्ट को भी देख सकते हैं। जैसे मैं और GOMINI मैम रीजनिंग पढ़ा रहे हैं, VISHAL सर, SAMBHAV सर और NITIN सर जो हैं वो मैथ्स पढ़ा रहे हैं। आप चैनल को जाकर जब सर्च करेंगे वहाँ पे प्लेलिस्ट के ऑप्शन में आपको हम, हम सब की प्लेलिस्ट दिख जाएगी। तो ये मैंने कल आपको सब टाइप्स बताई थी पजल्स की। ये आप लोग अगर अच्छे से आपने देखनी होंगी तो आप मेरी पिछली वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है, ये मैंने आपको कुछ स्टेप्स बताए थे कि पजल्स को कैसे सॉल्व किया जाता है। सबसे पहले पजल्स की सारी स्टेटमेंट्स को आपने देखना है, नेगेटिव स्टेटमेंट्स को आपने अलग से पॉइंट आउट कर देना है। हर एक पजल की जो स्टेटमेंट है उसको आपने सिंप्लीफाइड फॉर्म में बनाना है। जैसे यहाँ पे लिखा है P sits third to the right of Q, तो हमने क्यू के नोटेशन बना दिया कि Q sits third right of P, right. तो अगर कोई पॉसिबिलिटी बनती है, आपको सारी की सारी पॉसिबिलिटीज़ बनानी है और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे आप पज़ल में आगे जाते जाएंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि आपकी जो पज़ल है वो सॉल्व होती जा रही है, क्योंकि एक एक करके पॉसिबिलिटी कैंसिल आउट होती जाएगी, राइट। तो लास्ट में आपके पास एक ही पॉसिबिलिटी बन जाएगी जो कि आपका आंसर होएगा। अब ये मैंने आपको कल पज़ल दी थी सॉल्व करने के लिए, राइट।
तो देखिए बहुत सारे बच्चों ने ये करी भी है और बहुत सारे बच्चों के मुझे डाउट्स भी आए हैं, तो कोई बात नहीं, आज आप देखिए कि इसे कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, हर एक स्टेटमेंट का एक शॉर्ट नोटेशन बना लेंगे। तो पजल शुरू करते हैं। Six person are sitting in a row, ठीक है, बट सेवन सीट्स हैं, नॉर्थ में बैठे हुए हैं सारे के सारे, ठीक है। एक सीट वेकेंट है, तो वेकेंट को भी आपको क्या लेके चलना है, वेकेंट को भी आपको एज अ पर्सन ही लेके चलना है। वेकेंट में क्या डिफरेंस आता है, सिर्फ इतना कि मान लो कि आ, तीन सीट्स हैं, उसमें एक वेकेंट है, तो हम लोग पर्सन्स को पर्सन्स को वेकेंट के अकॉर्डिंगली नहीं काउंट करते, ठीक है। सीट्स तो वेकेंट के हिसाब से काउंट होती हैं, बट पर्सन्स नहीं होते। मैं बताऊंगी आपको कैसे आगे, अभी आगे पढ़ लीजिए। देखिए पहला स्टेटमेंट देखिए, T sits third to the right of M, तो मैंने बना दिया एम के थर्ड राइट में कौन बैठा है, टी। उसके बाद ही लिखा है who sits left of vacant seat. अब हु एम के साथ लगा है, that means कि एम के लिए ये बात हो रही है। अगर कॉमा डाल के हु होता तो किसके लिए बात हो रही होती, टी के लिए बात हो रही होती, ठीक है। जिसके इमीडिएट में हु लगता है उसके लिए बात हो रही होती है, और अदरवाइज क्या होता है कि जिसके अगर कॉमा लग जाए हु के आगे तो जो पहला आ, हमारा पर्सन है उसके बारे में बात हो रही होती है, ठीक है। L sits second to the right of T, मैंने बना दिया। Neither O nor M sits at the extreme ends of the row. देखिए मैंने बनाया ओ स्लैश एम, कोई भी एंड्स पे नहीं बैठा है। Only one person sits between K and O. अब के और ओ में से कौन सा राइट में बैठेगा और कौन सा लेफ्ट में बैठेगा ये हमें नहीं पता, इसलिए मैंने पॉसिबिलिटी बना दी कि या तो के बैठेगा राइट में या तो के बैठेगा लेफ्ट में, तो ओ के स्लैश ओ और ओ स्लैश के, ठीक है। तो उसके बीच में एक पर्सन बैठेगा, तो मैंने एक ब्लैंक बना दिया। Two person two person sit between vacant seat and J, तो मैंने वैसे ही जैसे ऊपर वाली स्टेटमेंट में समझाया, नीचे भी मैंने वैसे ही शॉर्ट नोटेशन बना दी। O sits right of the vacant seat but not immediate right, तो मैंने सिंपली बना दिया कि वेकेंट के राइट में ओ बैठेगा, ठीक है। आपको इतना सा समझ आ गया होगा। अब देखिए इसको बनाने का हमारा मोटिव क्या होता है, अगर हम लोग शॉर्ट नोटेशंस बना लेते हैं तो हमें पजल को सॉल्व करने में ईजी हो जाता है, हमें पजल को बार बार नहीं देखना पड़ता। अब हम सिर्फ इन शॉर्ट नोटेशंस को देख के ही अपनी पजल को शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए तो देखिए पहले मैं यही वाला बनाऊंगी। पहली दो स्टेटमेंट को देखिए तो हमें एक डेफिनेट मिल रहा है कि एम के थर्ड राइट में टी बैठा है और टी के थर्ड सेकंड राइट में एल बैठा है, तो हम वहीं से शुरू कर देंगे। ये आया एम, ठीक है, एम के one two three third right में कौन बैठा है, टी, और सेकंड राइट में वन टू, सेकंड राइट में कौन बैठा है, एल। ठीक है, अब ये आ गया। अब देखिए ये कितने पर्सन्स हैं, सिक्स। देखिए one two three four, four five six, ठीक है, सिक्स हैं। अब आप थर्ड स्टेटमेंट को देखिए कि ओ या एम में से कोई भी एंड्स में नहीं बैठ सकता, तो सेवेंथ पर्सन कहाँ पे आएगा, यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद देखिए नेक्स्ट स्टेटमेंट जो हमें देखनी है वो अब उन्होंने दो तीन स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। एक उन्होंने बोला है कि वेकेंट और जे के बीच में दो लोग बैठेंगे, अभी वो हम डिसाइड नहीं कर सकते। ठीक है, दूसरी स्टेटमेंट उन्होंने दी है कि वेकेंट के राइट में वो बैठेगा। ठीक है, और एक और स्टेटमेंट दी है कि वेकेंट के लेफ्ट में एम बैठेगा, तो मतलब कि वेकेंट जो है वो एम के कहीं इस साइड पे बैठेगा। अब देखिए क्योंकि हम नॉर्थ में सबको लिखा हुआ है तो हम लोग फटाफट से इसकी डायरेक्शंस भी लिख लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे होएगा राइट, यहाँ पे होगा लेफ्ट। इससे क्या हो जाता है कि हमें आसानी हो जाती है, हमें बार बार डायरेक्शंस के बारे में नहीं सोचना पड़ता। ठीक है, तो वेकेंट के लेफ्ट में एम बैठा था, ठीक है, तो वेकेंट कहीं यहीं पे होगा तभी वेकेंट के लेफ्ट में एम आएगा ना। ठीक है, और उसके बाद वेकेंट के राइट में ओ ने भी बैठना है, बट इमीडिएट राइट में नहीं बैठना है। तो अगर हम ओ को यहाँ बिठा देते हैं, ठीक है, और वेकेंट यहाँ बैठ जाता है, तो हमारी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है कि वेकेंट के राइट में ओ बैठा हुआ है, ठीक है, और इमीडिएट राइट में भी नहीं बैठा है, तो वेकेंट से दो स्पेसेस छोड़ के कौन बैठेगा, जे। जे बैठ गया। अब कौन बच गए, के, तो हमने के को यहाँ प्लेस कर दिया। तो के की वो वाली जो कंडीशन थी कि के और ओ में एक आ, हाँ, के और ओ में एक second, only one person sits between K and O, yes there must be some mistake here, यहाँ पे दो पर्सन्स होने चाहिए थे के और ओ के बीच में, रुकिए, हाँ यहाँ पे, अच्छा ठीक है, यहाँ पे एक ही पर्सन है के और ओ के बीच में। देखिए देखिए यहाँ पे के और ओ के बीच में एक ही पर्सन है, बट सीट्स दो हैं। समझ में आया आपको? यही मैं आपको बता रही थी कि वेकेंट का क्या मतलब हुआ कि हम उसे सीट की तरह तो काउंट करेंगे, बट जब पर्सन्स की बात आएगी तो तब वेकेंट जो है वो काउंट नहीं होगा। ठीक है, तो ये हमारा आ गया इसका सोल्यूशन। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि ये मैंने कैसे बनाई पजल। ठीक है, अब चलते हैं अपनी आज की नेक्स्ट पजल पे। आज हमने एक नई टाइप करनी थी, तो आप फटाफट से ये पजल को पॉज कीजिए, पढ़िए और इसे बनाने की कोशिश कीजिए। ठीक है, मेरे साथ साथ फिर आप अपना सोल्यूशन चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले हम इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लेते हैं।
टेन पीपल हैं, ठीक है, लीनियर रो में बैठे हैं, कुछ नॉर्थ में बैठे हैं, कुछ साउथ में बैठे हैं। उसके बाद उन्होंने नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन दी है कि जो साउथ वाले हैं वो ज़्यादा हैं नॉर्थ वाले से। उसके बाद उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है कि जो कॉर्नर्स में बैठे हैं वो डिफरेंट डायरेक्शंस में बैठे हैं। उसके बाद उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है कि तीन से ज़्यादा लोगों की सेम डायरेक्शन नहीं हो सकती। ठीक है, ये पढ़ ली हमने इंस्ट्रक्शंस। अब हम अपनी पजल को पढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहले हमने इंस्ट्रक्शंस जो थी उसकी शॉर्ट नोटेशन बना ली फटाफट। ठीक है, इसे भी अलग से लिख के रख लीजिएगा क्योंकि हमें बार बार पजल को नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो L is five places away from N, तो हमने बना लिया। अब इसमें दो केसेस बन सकते हैं, है ना। एन उन्होंने बोला है एन जो है वो एंड में बैठा हुआ, एक एंड में एन बैठा हुआ, ठीक है। तो एन जो है अगर राइट एंड में बैठा है तो एल कहाँ पे होगा, ये जो नीचे वाली पॉसिबिलिटी है, ये जो नीचे वाली पॉसिबिलिटी है तो ये बन जाएगी, और अगर एन लेफ्ट में बैठा होएगा तो ये वाली पॉसिबिलिटी बन जाएगी। ठीक है, अब देखिए फाइव प्लेसेस अवे बोला है, दैट मीन्स फिफ्थ प्लेस पे एल आएगा। ठीक है, फाइव प्लेसेस अवे का मतलब ये कभी मत समझिएगा कि फाइव प्लेसेस का मतलब कि बीच में फाइव प्लेसेस होंगी, नहीं, फाइव प्लेसेस का मतलब कि फिफ्थ प्लेस पे एल होगा। ठीक है, हाँ, तो एन जो है वो एंड में बैठा है, अब यहाँ पे कॉमा नहीं आना चाहिए था। ठीक है, अब देखिए N is closer to L than M, N जो है वो एल के क्लोज है और एम के भी, एम से दूर है थोड़ा, तो मैंने बना दिया। More than two person are sitting between M and K, तो मैंने बना दिया, दो डैशेस बनाए और उसके बाद क्योंकि मेरे को पता नहीं है तो मैंने डॉट डॉट से उसको बता दिया कि मुझे पता नहीं है कि इसके बाद और कितने लोग बैठेंगे बीच में। ठीक है, उसके बाद देखिए नेक्स्ट स्टेटमेंट, एन और O are facing same direction, तो बना दिया। ठीक है, फटाफट से हमने चार इंस्ट्रक्शंस बना ली ना। अब देखिए next K sits third to the right of I, मैंने बनाया के। अब देखिए इसको मैं समझा देती हूँ। अब क्योंकि हमें नहीं पता कि आई जो है वो नॉर्थ में बैठेगा या साउथ में बैठेगा, तो अगर आई साउथ में बैठेगा तो के की जो आ, हमारी पोजीशन है वो ये बनेगी। अभी मैं आपको ये बत, ये भी बताऊंगी कि के की मैंने डायरेक्शन कैसे निकाली है। अभी आप वेट कीजिए, नेक्स्ट स्टेटमेंट में मैं बताऊंगी आपको ये भी। ठीक है, और अगर आई नॉर्थ में बैठेगा तो के की डायरेक्शन ये हो जाएगी। ठीक है, तो उसके बाद देखिए N sits to the left of P बना दिया, और इसी के साथ एक लाइन लिखी है I sits to the right of K। ठीक है, वहां से मुझे पता चल गया I sits to the right of K, वहीं से मुझे के की डायरेक्शन पता चल गई, क्योंकि अगर के नॉर्थ में होगा तभी के के राइट में आई बैठेगा इस पॉसिबिलिटी में, अगर के साउथ में होगा तभी आई जो है वो इसके राइट में बैठेगा। ठीक है, तो वहाँ से मुझे इसकी पॉसिबिलिटी पता चल गई कि के की डायरेक्शन क्या हो सकती है। ओ जो है वो आर और एन के मिडल में बैठा है, बना लिया मैंने, क्योंकि मुझे ये नहीं पता कि कितने लोग हैं आर और एन के बीच में, इसलिए मैंने इनको एरोज से ही डिफाइन कर दिया। ठीक है, R is an immediate neighbour of L and M again, क्योंकि मुझे पता नहीं है कि एल पहले बैठेगा या एम बैठेगा, इसलिए मैंने पॉसिबिलिटी बना दी है। ठीक है, और ये तीनों सेम डायरेक्शन में है तो मैंने नीचे एक छोटा सा ब्रैकेट बना दिया जिसमें मैंने लिख दिया सेम डायरेक्शन। फिर उसके बाद हमें एक और एंड के बारे में पता चल गया जो है क्यू। ठीक है, तो J sits immediate to the left of Q, Q के लेफ्ट में, इमीडिएट लेफ्ट में जे बैठा है, तो क्यू जो है वो हमारे राइट हैंड में भी हो सकता है और लेफ्ट हैंड में भी हो सकता है। ठीक है, तो इमीडिएट लेफ्ट में बैठा है, वहीं से हमें क्यू की डायरेक्शन पता चल गई। कैसे, देखिए, अगर क्यू जो है हमारा, क्यू जो है हमारा वो अगर राइट हैंड में बैठेगा तो इमीडिएट लेफ्ट में जे कैसे बैठेगा? इमीडिएट लेफ्ट में जे तभी बैठ सकता है अगर क्यू ऐसे देख रहा है। ठीक है, और अगर क्यू हमारा राइट हैंड में बैठा हुआ है तो हमारे इमीडिएट लेफ्ट में क्यू कैसे आ सकता है? तभी अगर वो आ, हाँ, तभी अगर वो नॉर्थ में देख रहा है, ठीक है, तभी जे आ सकता है। इसलिए मैंने दो पॉसिबिलिटीज़ बना ली ताकि मुझे वहाँ पे सोचना नहीं पड़े पजल बनाते time. चलिए अब पजल स्टार्ट करते हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी स्टेटमेंट को देख के हमें पजल बनानी है? अब हमें ये तो पता है कि हमारे दोनों एंड्स पे कोई ना कोई बैठा हुआ है, तो वही कर लेते हैं। एक बार क्यू को लेफ्ट हैंड पे बिठा देते हैं और एन को भी राइट हैंड पे बिठा देते हैं। एक बार ही क्यू को राइट लेफ्ट हैंड पे बिठाते हैं, आई एम सॉरी, एक बारी क्यू को लेफ्ट पे बिठाएंगे और एक बारी क्यू को राइट पे बिठाएंगे। कॉरस्पॉन्डिंगली एक बारी एन को लेफ्ट पे बिठाएंगे, एक बारी राइट पे बिठाएंगे। देखिए मैंने बना लिया। तो जो मेरी आ, निकली थी, जो मैंने दो पॉसिबिलिटीज़ बनाई थी उसके अकॉर्डिंगली मैंने इनको फिट कर दिया। साइड पे आप देख रहे होंगे कि मैंने नॉर्थ और साउथ के साउथ के लिए छोटी छोटी डायरेक्शंस भी लिख दी हैं ताकि मुझे लेफ्ट और राइट में कोई कंफ्यूजन नहीं हो। ठीक है, और एन की डायरेक्शन मैंने कैसे निकाली, अगर आपको याद हो तो हमारी जो इंस्ट्रक्शंस थी उसमें लिखा हुआ था कि कॉर्नर्स जो हैं वो ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो अगर क्यू साउथ में होएगा तो नॉर्थ में कौन होगा, एन। ठीक है, तो उसी हिसाब से मैंने एन की डायरेक्शन निकाल ली। तो अब देखिए आगे आगे कैसे हम प्रोसीड करेंगे। अब उन्होंने बोला हुआ था कि एम जो है वो एन से दूर बैठा हुआ है और एल और एम के बीच में आर बैठा हुआ है, तो वहीं से मैंने इसको बना लिया कि एम जो है उसको यहाँ प्लेस कर दिया या यहाँ पे प्लेस करा और एल और आर, एल और एम के बीच में आर को प्लेस कर दिया। ठीक है, ये वाली भी आपको कंडीशन समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट आप देखिए कि क्या बना सकते हो आप। अब हम आर और एन के बीच में ओ को बिठा सकते हैं, राइट। तो आर और एन के बीच में फाइव परसेंट से, तो हमने दो प्लेसेस छोड़ के ओ को बिठा दिया। ठीक है, और ओ की डायरेक्शन कैसे डिफाइन की, इन्होंने एक और स्टेटमेंट में हमें ये बताया हुआ है कि एन और ओ की जो डायरेक्शन है वो सेम है, तो हमने वहीं से एन और ओ की डायरेक्शन सेम कर दी, तो ओ की भी डायरेक्शन हमारी एन के अकॉर्डिंगली सेम आ गई।
ठीक है, अब आगे देखिए, अब जो हमारी के और आई वाली स्टेटमेंट थी, ठीक है, हमारी जो के और आई वाली स्टेटमेंट थी, अब हमने उसको फिट कराया। अब हम के को कहीं भी बिठा सकते थे, बट अगर हम देखें तो हमें एक, एक स्टेटमेंट में क्लियरली बताया हुआ था कि एम और के में दो से ज़्यादा लोग हैं, तो जो हमारी स्पेसेस बच गई थी उसके अकॉर्डिंगली के हमारा यहीं बैठ सकता था, तभी हमारी एम और के में दो से ज़्यादा प्लेसेस होती। तो हमने एम और के में दो से ज़्यादा प्लेसेस कर दी और अकॉर्डिंगली जो पॉसिबिलिटी इसमें फिट बैठ रही थी वो हमने बिठा दी। ठीक है, तो के और आई भी हमारा आ गया, तो अब हमारा एक ही बच गया बीच में, क्या, पी, है ना, पी ही बच गया था हमारा। तो पी हमने कैसे, पी भी हमारी कंडीशन को सेटिस्फाई कर गया, क्योंकि पी जो था वो एन के लेफ्ट में, पी के लेफ्ट में एन बैठना चाहिए था, तो हमने पी को भी बिठा दिया। ठीक है, अब चलते हैं जो बाकी बच गए हैं उसकी कैसे हमने डायरेक्शन निकालनी है ये देख लेते हैं। देखिए अब हमें एक चीज़ बताई हुई थी कि ये जो तीन हैं इन तीनों की डायरेक्शन जो है वो सेम है, है ना, इन तीनों की डायरेक्शन सेम है, और उन्होंने ये भी बोला था कि तीन से ज़्यादा लोगों की डायरेक्शन सेम नहीं हो सकती। तो अगर इन तीनों की सेम है तो आई की इनसे ऑपोजिट ही होगी, अगर आई की इनसे ऑपोजिट होगी तो that means ये तीनों जो हैं इस पॉसिबिलिटी के हिसाब से नॉर्थ में बैठेंगे। अगर ये तीनों नॉर्थ में बैठेंगे तो हमारा जे किस में बैठेगा, साउथ में। समझ में आया आपको कि तीन से ज़्यादा लोग तो बैठ ही नहीं सकते ना एक डायरेक्शन में, तो उसके साथ एडजॉइनिंग जो भी होंगे वो उनके ऑपोजिट डायरेक्शन में बैठे होंगे। तो आई के हिसाब से हमने इसको डायरेक्शन दे दी। देखिए अगले में मैं बताती हूँ आपको, ये देखिए आई के हिसाब से मैंने एल आर एम को डायरेक्शन दे दी और जे को भी डायरेक्शन दे दी। ठीक है, तो अब मैंने पी को कैसे डायरेक्शन दी, पी को मैंने डायरेक्शन ऐसे दी कि पी के लेफ्ट में एन बैठेगा, तो पी के लेफ्ट में एन कैसे बैठ सकता है, अगर पी फर्स्ट पॉसिबिलिटी में देखें तो वो अगर नॉर्थ में देख रहा होगा तभी लेफ्ट में आएगा एन, और अगर साउथ में देख रहा होगा सेकंड पॉसिबिलिटी में तभी से लेफ्ट में आएगा एन। तो इसलिए इस तरह से हमारी सारी डायरेक्शंस बन गई, सारी प्लेसमेंट्स भी हो गई, बट अभी तक हमारी कोई पॉसिबिलिटी रॉन्ग नहीं हुई। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए हमारी एक स्टेटमेंट अभी भी बच गई हुई है जिसमें हमें लिखा था कि नॉर्थ और साउथ में से नॉर्थ वाले कम होने चाहिए और साउथ वाले ज़्यादा होने चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए हमारी आ, ये वाली पॉसिबिलिटी करेक्ट हो गई और ये वाली पॉसिबिलिटी रॉन्ग हो गई। ठीक है, ये वाली रॉन्ग होगी, ये वाली करेक्ट होगी। तो इसी इसी को चलते हम आगे प्रोसीड करेंगे और अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब देख लेते हैं अपना question. How many peoples people facing north are sitting between P and M. देखिए पी और एम के बीच में uh, ये रहा पी, ये रहा एम, इसके बीच में नॉर्थ में दो ही लोग हैं, तो दो आंसर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं।
Who is sitting fourth to the left of one, who is sitting third to the left of O. ये रहा ओ, ठीक है, ये रहा ओ। ओ के लेफ्ट में देखिए, लेफ्ट कौन सा होएगा ओ का, ये तो थर्ड वन टू थ्री आर आ गया। तो उसने बोला है कि four to the left of the one, तो आर के फोर्थ लेफ्ट में, तो आर साउथ में देख रहे हैं तो आर का लेफ्ट ये होगा, आर का लेफ्ट ये होगा, ठीक है। तो आर का लेफ्ट अगर ये होगा तो one one two three and four, तो क्या आ गया, पी आपका करेक्ट आंसर आ गया, ठीक है। अब देखिए, if P is related to, if L is related to P and J in the similar way, मतलब इन दोनों के बीच में दो दो पर्सन हैं, ठीक है। तो फिर इन्होंने आगे क्या बोला है, who is related to O, O के दो सिमिलर कौन से हो सकते हैं, या तो आर या एन। हमारे आंसर क्या है, एन, तो एन हमारा आंसर हो गया, ठीक है। हमारे ऑप्शंस में सिर्फ एन था तो एन हमने मार्क कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये अब दो क्वेश्चंस जो हैं ये आप खुद कीजिए और मुझे इन दोनों के आंसर्स आप कमेंट्स में देंगे, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन का भी और फिफ्थ क्वेश्चन का भी। आई होप आप ये सही से कर पाएंगे क्योंकि अब आपके पास पजल का सोल्यूशन भी है और आपको पजल भी अच्छे से समझ आ गई है, तो आई होप आप कर पाएंगे। और ये एक पजल है जो मैं आपको होमवर्क के लिए दे रही हूँ, ये आप पक्का से करेंगे और मैं आपको मंडे को पॉजिटिवली इस पजल का सोल्यूशन दे दूँगी। Thank you. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा और अगर कोई क्वेरी होगी तो आप कमेंट कर दीजिएगा। Thank you so much.